नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अभियान सिविल सर्विसेज में। मित्रों, आज हम बात करेंगे ये डे ट्वेल्व का डेली आंसर राइटिंग प्रोग्राम का ये हिस्सा है और इसमें हम दो प्रश्नों पे बात करेंगे। पहला प्रश्न है प्लेट जो विवर्तनिकी सिद्धांत की व्याख्या कीजिए तथा इसके आधार पर पर्वतों के निर्माण की प्रक्रिया का वर्णन कीजिए। ये काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है और ये यूपीएससी में तीन चार बार पूछा जा चुका है और यूपीपीसीएस में ये सीधा प्रश्न आने की पूरी संभावना है, तो इसको हम देखेंगे। आगे हम चक्रवात की बात करेंगे और टेम्परेट जो साइक्लोन है उसके जो आवश्यक दशाएं और मौसम पे बढ़ने वाले प्रभाव। ये दूसरा प्रश्न है कि चक्रवात क्या है और उष्णकटिबंधीय चक्रवात पे पड़ने वाले जो प्रभाव हैं उसकी दशाएं कौन-कौन सी हैं और उससे मौसम पे पड़ने वाले प्रभाव को देखेंगे। जो लोग नए हैं कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपको हमारा कार्यक्रम अच्छा लगता है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर किया करें। और जो लोग भी ऑफलाइन या ऑनलाइन टेस्ट सीरीज से जुड़ना चाहते हैं, एक तारीख से और पाँच तारीख को फ्री आप टेस्ट दे सकते हैं मुखर्जी नगर में। आप पाँच तारीख को जीटीबी नगर मेट्रो के गेट नंबर एक के सामने हमारा ऑफिस है, वहाँ पे ये नंबर है, इस पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। वहाँ पे आकर के पूरे बीस टेस्ट की सीरीज़ आप दे सकते हैं। इसकी बहुत कम कॉस्ट रखी, आज शाम को शेड्यूल अनाउंस किया जाएगा। तो आइए शुरू करते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। प्लेट टेक्टोनिक सिद्धांत की व्याख्या हैरी हेस ने की थी। तो इसकी थोड़ी सी थोड़ा सा इतिहास भी हमें लिखना होता है। तो प्लेट विवर्तनिकी सिद्धांत की व्याख्या हैरी हेस ने की थी। ये कब की थी उन्होंने? उन्नीस सौ सड़सठ में की थी, जबकि प्लेट टेक्टोनिक शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग टूजो विल्सन ने किया था। यह सिद्धांत दो तथ्यों पर आधारित है, सागर नितल प्रसरण, सी फ्लोर स्प्रेडिंग बोलते हैं इसको, और महाद्वीपीय प्रवाह सिद्धांत, कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी जिसको बोलते हैं। ये दो सिद्धांत पे, और इसके आधार पर चूंकि इसमें कई लोगों का योगदान रहा है, आप देखेंगे तो इसमें मॉर्गन, यूलर, मैकेंजी, पार्कर और भी जो भूगोलवेत्ता हैं उनका भी काफी योगदान रहा है। माना यह जाता है कि यह भू आकृति विज्ञान का एक ऐसा सिद्धांत है जो एक साथ भूकंप, ज्वालामुखी, सुनामी, महासागरीय गर्त जो ओशन ट्रेंच होती हैं उनकी महा मध्य महासागरीय कटक जो उस रिजेज होते हैं उनके बारे में, मोड़दार पर्वत जितने भी हैं, जितने भी फोल्डेड माउंटेन्स हैं, उनकी पूरी ये उत्पत्ति की वैज्ञानिक व्याख्या करता है। तो इसलिए ये सिद्धांत काफी महत्वपूर्ण है। इसके बारे में आगे देखेंगे हम। हैरी हेस के अनुसार विश्व में छह बड़ी प्लेटें तथा बीस छोटी प्लेटें पाई जाती हैं। तो सात आ, सात माना जाता है, कभी-कभी सात भी, आप सात भी लिख सकते हैं, सात बड़ी प्लेटें हैं। जैसे प्रशांत प्लेट है, उत्तर अमेरिकी प्लेट है, दक्षिण अमेरिकी प्लेट है, अफ्रीकन प्लेट है, यूरेशियन प्लेट है, हिंद ऑस्ट्रेलियन न्यूजीलैंड प्लेट है और अंटार्कटिक प्लेट है। और छोटी बीस मानी जाती हैं, बीस टोटल छोटी प्लेटें हैं। उसमें Nazca, Juan de Fuca, Philippines plate, Arabian plate, तो ये पूरी प्लेटें हैं जिनके आधार पर पूरे जो विश्व का धरातल है उसको बांटा गया है, क्रस्ट को बांटा गया है। ये प्लेटें एक दूसरे की दिशा में या विपरीत दिशा में या समानांतर विस्थापित होती रहती हैं। तो ये तीन आधार पे इनको हम देखेंगे कि आगे जब विभाजन करेंगे हम कि प्लेटों की सीमाएं जो होती हैं निर्माणकारी होती हैं, जो कंस्ट्रक्टिव होती हैं, डिस्ट्रक्टिव विनाशकारी सीमाएं होती हैं, और संरक्षी जो है कंजर्वेटिव जो होती हैं वो संरक्षित सीमाएं ट्रांसफॉर्म्ड जिसको बोलते हैं, ट्रांसफॉर्म बाउंड्री। तीन आधार पे बाउंड्री का विभाजन को भी हम आगे देखेंगे। तो ये प्लेटें एक दूसरे की दिशा में आपको याद रखना है, या विपरीत दिशा में या समानांतर विस्थापित होती रहती हैं। इस आधार पर प्लेटों को तीन भागों में बांटा गया है। तो पहला अपसारी, दूसरा है अभिसारी प्लेटें, पहला अपसारी प्लेटें, दूसरा अभिसारी प्लेटें और तीसरा समानांतर जो है प्लेटें हैं। ये तीन प्लेटें हैं, इनके आधार पे हम पूरा देखेंगे कि कैसे कैसे भूकंप, ज्वालामुखी या पर्वत निर्माणकारी बल कैसे उत्पन्न उत्पन्न होते हैं। तो पहले देखते हैं अपसारी। जब दो प्लेटें तनाव के कारण एक दूसरे के विपरीत दिशा में प्रभावित होती हैं तो सागर नितल का निर्माण होता है। सी फ्लोर स्प्रेडिंग आप देखेंगे, खास करके आप प्रशांत महासागर में देखेंगे तो वहां पे जब दो प्लेटें एक दूसरे से बाहर दूर जाएंगी तो बीच में मलबा जो है ऊपर उठता है और उससे कॉन्टिनेंट का निर्माण होता है, छोटे-छोटे वो बनते हैं, कटक बनते हैं, रिजेस बनते हैं। अगला देखेंगे हम, जब दो प्लेटें एक दूसरे के समानांतर विस्थापित होते हैं तो इन्हें समानांतर प्लेटें कहते हैं। तो इसको समानांतर प्लेटें कहते हैं, एक दूसरे के समानांतर। तीसरा अभिसारी प्लेटें, जब दो प्लेटें संपीड़न बल के कारण एक दूसरे से एक प्लेट का किनारा दूसरी प्लेट अंदर की ओर धंसने लगता है, जिसमें पिछले पिघले मैग्मा का निर्माण होता है। इस क्षेत्र में बेनी ऑफ जोन्स कहते हैं इसको। और जबकि इसके विपरीत बाह्य भागों में प्लेटों के वलन के कारण लगातार उठने से पर्वतों का निर्माण होता है, जिन्हें नवीन वलित पर्वत कहते हैं। तो यहीं से जो वलित पर्वत का निर्माण होता है अभिसारी प्लेटों से।
आ, तो इसका ये आप बेनी ऑफ जोन्स, मैग्मा, नवीन वलित पर्वत, ये फॉर्मेट जरूर बनाइएगा आप, ये फिगर आप बना के अच्छे स्कोर कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा। अगला हम देखेंगे कि इसके बाद इसी आधार पर जुआन डी कुक ने प्लेट के उत्तरी अमेरिकी प्लेट के टकराने से उत्तरी अमेरिका में रॉकीज पर्वत, अलास्का, सियरा नेवादा आदि पर्वतों का निर्माण हुआ है, जबकि कॉकेस और नज़का के दक्षिण अमेरिकी प्लेट के टकराने से इंडीज पर्वतों का निर्माण हुआ। ऐसे ही यूरेशिया प्लेट के इंडो ऑस्ट्रेलियन प्लेट से टकराने से हिमालय पर्वतों का निर्माण होता है। और ये रहा प्लेटों के आधार पे आप देख लेंगे जो सात बड़ी प्लेटें हैं उनको आप यहाँ से दिखा भी सकते हैं, छोटी बड़ी जो प्लेटें हैं उनको भी दिखा सकते हैं। तो प्लेटों को दिखाने के बाद ये पूरा प्रश्न हो जाता है। तो अभी हमने देखा प्लेट टेक्टोनिक क्या है और उस वो क्यों आवश्यक है, प्लेट टेक्टोनिक क्यों आवश्यक है और ये अवधारणा किस किस की अवधारणा की पूर्ति करती है और कैसे इसको हम डिस्क्राइब करेंगे प्रश्न के माध्यम से और उत्तर के माध्यम से। तो आइए अगला प्रश्न देखते हैं, चक्रवात, व्हाट इज साइक्लोन. और उष्णकटिबंधीय जो ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं, चक्रवातों के लिए आवश्यक दशाएं तथा इन चक्रवातों का मौसम के ऊपर पड़ने वाले प्रभाव को दिखाना है। तो आइए शुरू करते हैं। वायुदाब की वह प्रणाली जिसमें केंद्र में निम्न वायुदाब के कारण हवाएं केंद्र की तरफ प्रवाहित होती हैं उन्हें चक्रवात कहते हैं। तो चक्रवात की सिंपल सी एक परिभाषा दे देनी है। चक्रवातों की दिशा उत्तरी गोलार्ध में वायु की दिशा के विपरीत। अब आप देखेंगे कि उत्तरी गोलार्ध में anti clockwise in northern hemisphere एक फार्मूला है, आप याद कर लीजिए, ये बार बार आपको कंफ्यूज नहीं करेगा। उत्तरी गोलार्ध में ये एंटी क्लॉकवाइज होता है। चक्रवातों की दिशा उत्तरी गोलार्ध में वायु की दिशा के विपरीत, वायु की दिशा के विपरीत नहीं होता, घड़ी की सुई की दिशा के विपरीत, तथा दक्षिणी गोलार्ध में वायु की दिशा के अनुकूल होती है। तो आप मान लीजिए एंटी क्लॉकवाइज नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में होता है और जो क्लॉकवाइज होता है वो साउदर्न हेमिस्फीयर में होगा। ये रहा इसका यहाँ पे, ये इसको आइज बोलते हैं, इसका चक्रवात की आंख बोलते हैं, और ये समदा समवायुदाब वाला क्षेत्र है और ये निम्न वायुदाब यहाँ पे होती है, यहाँ उच्च वायुदाब होती है, बाहर से अंदर की तरफ हवाएं जाती हैं। तो ये एक सिंपल सा फिगर आप बना देंगे। उच्च वायुदाब बाहर की तरफ होता है और निम्न वायुदाब अंदर की तरफ होता है, बस इतना ध्यान रखना है। चक्रवात दो प्रकार के होते हैं, टेम्परेट और ट्रॉपिकल और टेम्परेट होते हैं। उष्णकटिबंधीय चक्रवात तथा शीतोष्णकटिबंधीय चक्रवात। उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के निर्माण के लिए निम्नलिखित दशाएं आवश्यक हैं, तो इसकी दशाओं को आपको याद रखना पड़ेगा क्योंकि ये कई बार पूछा जा चुका है और पूछे जाने की भी संभावना है। यूपीएससी में कई बार पूछा जा चुका है। टेम्परेट और ट्रॉपिकल साइक्लोन में अंतर भी पूछा है और उनकी जो जलवायु दशाएं हैं उनके बारे में भी पूछा है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। फ्रंटोजेनेसिस और फ्रंटोलाइसिस भी पूछा है, दो दो बार पूछ चुका है ये। तो चक्रवात से प्रश्न जो है पाँच छह बार यूपीएससी में पूछा जा चुका है और चक्रवात सीधे हमारे सिलेबस में भी है और इस समय काफ़ी चर्चा में है। कुछ चक्रवातों के नाम भी आप देखेंगे तो फानी वगैरह चक्रवात भी आए हैं, तो ये उष्णकटिबंधीय चक्रवात हैं, इनसे संबंधित प्रश्न भी आ सकते हैं। बृहद समुद्री सतह जहां तापमान 27 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक हो, पहला इसकी कंडीशन होनी चाहिए कि उष्णकटिबंधीय जो टेम्परेट ट्रॉपिकल साइक्लोन होते हैं उनके लिए पहली कंडीशन क्या होनी चाहिए, बृहद समुद्री सतह जहां पर 27 डिग्री सेंटीग्रेड से अधिक तापमान हो। केंद्र की आरोही वायु का तापमान व आर्द्रता अधिक होनी चाहिए, ह्यूमिडिटी अधिक होनी चाहिए। इसकी दशाएं हैं, कुछ दशाएं हैं जिसके जिसको आप आसानी से याद कर सकते हैं। इन चक्रवातों की उत्पत्ति के लिए कोरियालिस बल का होना अनिवार्य है। इसी कारण भूमध्य रेखा के समीप कोरियालिस बल न होने के कारण इनकी उत्पत्ति नहीं होती है। तो आपको याद रखना है कि कहाँ पे इनकी उत्पत्ति नहीं होती है। और भी तीन चार दशाएं हैं जिनको हम देख लें। तो कोरियालिस बल जो है वो जीरो से पांच degree northern and southern hemisphere में नहीं होता है, तो आपको याद रखना है कि यहाँ पे ये चक्रवात उत्पन्न नहीं हो सकते हैं। दोनों ही गोलार्धों में ये पांच से चौबीस डिग्री अक्षांशों के मध्य विकसित होते हैं। और लिख लेंगे सत्ताईस डिग्री तापमान तो आपने लिख ही लिया। ये चक्रवात महासागरों के सतह पर ही विकसित होते हैं। महासागरों के सतह पर भी ये तभी विकसित होंगे जब उनका तापमान 27 डिग्री सेंटीग्रेड होगा। और कोरियालिस बल बहुत ही ज्यादा जरूरी है इनके उत्पत्ति के लिए, तो जहां पे भी कोरियालिस बल नहीं होगा ये उत्पन्न नहीं होंगे। अत्यधिक मात्रा में आप देखेंगे कि उष्ण एवं आर्द्र पवनों की उपस्थिति भी काफी आवश्यक है। ह्यूमिडिटी होनी चाहिए और बड़े मात्रा में ह्यूमिडिटी और ह्यूमस लिए होना चाहिए। इसकी अगर आप बात करें तो अगर फिगर देखेंगे तो, तो ऐसे रहता है, इसमें बीच में आंख होती है, तो इसमें हमारा पेन है नहीं, पेन पैड तो सही से मैं इसको बना नहीं पा रहा हूं। चलिए हम किसी और प्रश्न में इसको फिर से डिफाइन कर देंगे। कपासी वर्षा मेघ बनते हैं और भी कई दशाएं हैं जिनके कारण उष्णकटिबंधीय चक्रवात के बीच के क्षेत्र जो होते हैं वो उसको आंख कहते हैं। आंख के बाहर के क्षेत्र को जो आई वॉल बोलते हैं, चक्षु भित्ति के बाहर के क्षेत्र को क्रमशः अंतःवलय एवं बाह्य वलय बोलते हैं। तो ये सारी चीजें हैं जिनके बारे में आपको नहीं बोलना है, इस प्रश्न पे ज्यादा बात नहीं करनी है, आपको सिर्फ दशाएं बतानी है और मौसम पे पड़ने वाले प्रभाव बताने हैं। तो मौसम पे काफ़ी प्रभाव पड़ता है इसमें, और इसको अन्य नाम से भी जाना जाता है। जैसे आप देखेंगे हरिकेन बोला जाता है मैक्सिको की खाड़ी में, टाइफून बोला जाता है दक्षिणी चीन सागर में, विली विली बोला जाता है कोरल सागर में, टॉर्नेडो बोला जाता है मिसिसिपी बेसिन में। आप देखेंगे तो इसको टॉर्नेडो बहुत ही खतरनाक ये हवाएं होती हैं। वाटर स्पॉट बोला जाता है सागर के सतहों पर। तूफान बंगाल की खाड़ी में आप देखेंगे तो फानी तूफान अभी आया था, वो बोला जाता है। चक्रवात दक्षिणी हिंद महासागर में भी बोलते हैं। तो ये सारा इससे संबंधित है। इसको ट्रॉपिकल साइक्लोन ये रहा, और इससे मौसम पे पड़ने वाले प्रभाव को भी देख लेते हैं नीचे। किसी क्षेत्र में उष्णकटिबंधीय चक्रवातों के आगमन से सर्वप्रथम तापमान में वृद्धि होती है, जिससे वायु दाब में कमी आती है, वायु वेग में वृद्धि होती है, आकाश में पछाब, ये, ये ध्यान रखना है, पछाब काले मेघ बनते हैं जो मूसलाधार वर्षा करते हैं। इसके बाद वायु साफ व मेघ रहित हो जाती है। यह लक्षण चक्रवात की आंख का संकेतक है। इसके बाद चक्रवात का पृष्ठ भाग आने पर भू मूसलाधार वर्षा होती है, बाद में आकाश साफ हो जाता है। तो ये पूरा प्रश्न रहा, ये दो प्रश्न हैं मित्रों। अगर आपको डेली आंसर राइटिंग से भी जुड़ना है जो कि फ्री है, तो आप हमें व्हाट्सएप करें double eight zero two nine one three five one seven, इस पे आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। और ऑफलाइन और ऑनलाइन दो डेमो टेस्ट देने के लिए भी आप हमें आज शाम को टेस्ट का शेड्यूल मिल जाएगा। और ऑफलाइन के लिए आप जीटीबी गेट मेट्रो जो है गेट नंबर एक के सामने हमारा ऑफिस है, वहां संपर्क कर सकते हैं। इस नंबर पे double eight zero two nine one three five one seven पे आप कॉल कर सकते हैं ऑफलाइन टेस्ट रजिस्ट्रेशन के लिए। पाँच तारीख को आप ऑफलाइन टेस्ट दे सकते हैं यहाँ पे। ऑनलाइन जो है हम कल एक टेस्ट डालेंगे और जितने भी लोग हैं एक मॉडल कॉपी मिलेगी आपको, उसी कॉपी को आप एक प्रिंट करा करके उसकी कॉपी बना के उसी में अगर आप लिखेंगे तो सभी लोगों का आंसर हम चेक करेंगे जो लोग हमारे एक फॉर्मेट वाली कॉपी में लिखेंगे। तो ये रहा पूरा प्रोग्राम और ये प्रोग्राम लगातार चलता रहेगा। तब तक के लिए धन्यवाद मित्रों। स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए।